हे गाइस, आज मैं आपको एक ऐसी रहस्यमयी घटना दिखाने जा रहा हूँ जो तिरुवन्नामलाई शहर के अरुणाचलेश्वर मंदिर में हो रही है। यह मंदिर बहुत पुराना है, कम से कम 1300 साल पुराना। इस मंदिर के बारे में असामान्य बात यह है कि मुख्य कक्ष में एक लिंगम है और यह भारी मात्रा में गर्मी का उत्सर्जन करता है। इसे आज तक कोई नहीं समझा पाया है। सभी हिंदू मंदिरों की तरह मुख्य मूर्ति इस मंदिर के अंदर केंद्रीय कक्ष में स्थित है, लेकिन यह लिंगम किसी तरह बहुत गर्मी का विकिरण करता है। जैसे ही हम मुख्य कक्ष के पास पहुंचते हैं, जहां शिवलिंग स्थापित है, आप तापमान में वृद्धि महसूस कर सकते हैं। ध्यान दें कि कैसे लगातार विकिरण के कारण पत्थर की सारी दीवारें पूरी तरह से काली हो गई हैं। आप देख सकते हैं कि चारों तरफ कई पंखे लगे हुए हैं जो उस जगह को ठंडा करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वह जगह हर समय बाहर की तुलना में बहुत गर्म रहती है। मुख्य कक्ष के अंदर सर्दियों के समय में भी यह अत्यधिक गर्म रहता है। जब मैंने इस मंदिर का दौरा किया तो शुरू में मुझे लगा कि मेरे अलावा किसी ने तापमान में वृद्धि महसूस नहीं की है, लेकिन जब मैंने इस पर शोध किया तो यह पहले से ही कई अखबारों और कई वेबसाइटों में प्रकाशित हो चुका है। कई लोग विस्मित हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। मंदिर के पुजारी भी इसकी पुष्टि करते हैं। उन्होंने मुझे बताया कि शिवलिंग अपने आप में बहुत गर्म है। ऐसा लगता है जैसे एक गर्म कॉफी के कप को छुआ हो। इसलिए वे समय-समय पर एक साधारण शीतलन उपकरण का उपयोग करते हैं। यह शीतलन प्रणाली एक बर्तन है जिसे लिंगम के ऊपर रखा जाता है, जो लिंगम को ठंडा करने के लिए धीरे-धीरे ठंडा पानी टपकाता है। लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है? एक पत्थर बिना किसी शक्ति स्रोत के कई शताब्दियों तक ऊष्मीय ऊर्जा देने में सक्षम है। यह असंभव है। इस घटना के लिए कुछ स्पष्टीकरण होना चाहिए। मेरा मतलब है कि ये कैसे संभव है? स्थानीय लोग और पुजारी बताते हैं कि यह विकिरण इसलिए हो रहा है क्योंकि यह एक विशेष प्रकार का लिंगम है जिसे अग्नि लिंगम कहा जाता है। अब अग्नि लिंगम क्या है? अग्नि लिंगम ऊर्जा का एक ढेर है, अग्नि का एक स्तंभ है जो गर्मी और प्रकाश उत्सर्जित करता है। कहा जाता है कि इस अनूठे प्रकार की ऊर्जा का निर्माण लिंगम के भूमिगत हिस्से में होता है। हम यहाँ जो देखते हैं वह संरचना का सिर्फ शीर्ष है। एक बड़ा बेलनाकार स्तंभ है जो भूमिगत होता है।
जो कि भारी मात्रा में गर्मी पैदा करता है। क्योंकि लिंगम द्वारा उत्पन्न गर्मी बहुत वास्तविक है, क्या यह संभव है कि ऐसा लिंगम एक बेलनाकार शक्ति स्रोत वास्तव में भूमिगत मौजूद हो? अगर यह सच है तो क्या यह संभव है कि प्राचीन बिल्डरों ने भी इस मंदिर में पूरे अग्नि लिंगम को उकीरा हो? यहाँ हम एक व्यक्ति को इस विशाल बेलनाकार संरचना से प्रार्थना करते हुए देख सकते हैं, लेकिन यह एक पारंपरिक लिंगम की तरह नहीं दिखता है। इसमें कई मोड़ हैं, सिलेंडर पर कई कॉइल हैं, जैसे कि ये तारों से बंधा है। और ऊपर की तरफ देखें, सभी दिशाओं में वज्र निकल रहे हैं। यह अविश्वसनीय है क्योंकि यह आधुनिक टेस्ला कॉइल के साथ 100% मेल खाता है। अब टेस्ला कॉइल क्या है? यह एक वायरलेस पावर ट्रांसफर डिवाइस है। इसमें तारों की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन यह केवल हवा के माध्यम से भारी मात्रा में ऊर्जा विकिरण कर सकता है। यह एक असाधारण आविष्कार है। निकोला टेस्ला ने इसे 1891 में दुनिया को मुफ्त ऊर्जा देने के प्रयास में बनाया था। मेरा मतलब है टेस्ला कॉइल को देखिए। मेरा मतलब है कि मेरे द्वारा पकड़े गए टेस्ला कॉइल को देखिए। यह एक तारों से लिपटा सिलेंडर है जो बैटरी से जुड़े हैं और हम देखते हैं कि बिजली के चाप ऊपर से निकलने वाले वज्र की तरह दिखते हैं। यह वही है जो हम नक्काशी में देखते हैं। क्या अग्नि लिंगम एक प्राचीन टेस्ला कॉइल है? आप इस 1300 साल पुरानी नक्काशी को और कैसे समझा सकते हैं, जिसमें सिलेंडर के चारों ओर कुंडली है और ऊपर से वज्र निकल रहा है। टेस्ला कॉइल भी बहुत गर्मी पैदा करते हैं। जैसे ही आप अपने हाथ को इसके करीब ले जाते हैं, आप गर्मी को बढ़ते हुए महसूस कर सकते हैं। वास्तव में यदि आप इसे छूते हैं तो यह आपकी त्वचा को जला देगा। यह ठीक वैसा ही एहसास होता है जैसा इस लिंगम के करीब जाने पर होता है। आज हमने प्रौद्योगिक उद्देश्यों के लिए बड़े टेस्ला कॉइल बनाए हैं, लेकिन क्या प्राचीन बिल्डरों ने भी इसी तरह के उपकरण को भूमिगत स्थापित किया था? यदि हाँ, तो किस प्रयोजन से? मेरा मतलब है कि एक मंदिर के अंदर एक बड़ा अग्नि लिंगम लगाने का क्या कारण हो सकता है? इसका उत्तर टेस्ला कॉइल के उपयोग में छुपा है। आज डॉक्टर्स टेस्ला कॉइल्स का उपयोग मुख्य रूप से रोगियों की भलाई के लिए कर रहे हैं। इलेक्ट्रोथेरेपी के रूप में जाने जाने वाली यह प्रक्रिया न केवल शरीर को पूरी तरह से आराम देती है, बल्कि मन को एक गहरी ध्यान की स्थिति में भी शांत करती है। क्या प्राचीन टेस्ला कॉइल अग्नि लिंगम यहाँ आगंतुकों के शरीर और दिमाग को ठीक करने के लिए स्थापित किया गया था?
इस मंदिर में गहन ध्यान का अभ्यास करने के लिए दुनिया भर से लोग यहाँ आते हैं। जब आप इस मंदिर में होंगे तो आपके मन और शरीर में एक असामान्य शांति का अनुभव होगा। यही कारण है कि इस क्षेत्र को दुनिया की आध्यात्मिक राजधानी कहा जाता है। इस मंदिर में दुनिया के कुछ महान संतों को ज्ञान प्राप्त हुआ था। क्या ये सब बातें महज संयोग हैं? या यह सब उपचारात्मक प्रभाव लिंगम से निकलने वाले विकिरण के प्रभाव के कारण है? क्या प्राचीन लोग शारीरिक और मानसिक शक्ति प्राप्त करने के लिए इस लिंगम की पूजा करते थे? लेकिन अगर ऐसा है तो इस लिंगम के चारों ओर इतना बड़ा मंदिर परिसर बनाने की क्या जरूरत है? यह मंदिर लगभग 25 एकड़ में फैले भगवान शिव के सबसे बड़े मंदिरों में से एक है। इस मंदिर का पूरा डिजाइन और लेआउट आश्चर्यजनक है। सबसे महत्वपूर्ण विशेषता टॉवर्स हैं। बाहरी दीवारों के पास चार बड़े मंदिर टॉवर ठीक चार मुख्य दिशा बिंदुओं के सामने स्थापित किए गए हैं। यदि अग्निलिंगम एक टेस्ला कॉइल है जो ऊर्जा संचारित करती है, तो इन सभी विशाल टावरों के निर्माण की क्या आवश्यकता है? शायद इसका जवाब नक्काशी में ही है। यदि हम अग्निलिंगम पर घुमावों की संख्या की गणना करें तो इसमें तेरह मोड़ हैं। प्रारंभ में मैंने सोचा था कि यह मात्र एक संयोग है, लेकिन आइए हम धातु के गुंबदों की संख्या की गणना करें। इन्हें कलश कहा जाता है जो मुख्य मीनार के ऊपर रखा गया है। टॉवर के शीर्ष पर ठीक तेरह गुंबद हैं। यह एक संयोग नहीं है। इतना ही नहीं, टॉवर में भी तेरह स्तर हैं। ये आयताकार छेद वास्तव में स्तरों के द्वार हैं। प्रत्येक स्तर तक पहुंचने के लिए टॉवर के अंदर सीढ़ियां हैं। यदि आप इस साइन बोर्ड द्वारा छिपे हुए द्वार सहित द्वारों की गिनती करते हैं तो तेरह द्वार और तेरह स्तर हैं, तो यह निश्चित रूप से संयोग नहीं है। टॉवर को टॉप एंगल से देखें तो यह नेक्स्ट जनरेशन मशीन जैसा लगता है। इस विशाल मीनार का वास्तविक उद्देश्य क्या है? तेरह सौ साल बाद भी यह भारत के सबसे ऊंचे टॉवरों में से एक है। क्या आप जानते हैं कि निकोला टेस्ला ने दुनिया को मुफ्त ऊर्जा देने के लिए वार्डनक्लिफ टॉवर नामक एक विशाल टॉवर का निर्माण किया था? टेस्ला ने पूरी दुनिया में ऊर्जा के वायरलेस ट्रांसमिशन की योजना बनाई, लेकिन लालची व्यापारियों ने इस पूरी सुविधा को नष्ट कर दिया। क्या यह मंदिर भी ऊर्जा के वायरलेस ट्रांसमिशन के केंद्र के रूप में बनाया गया था? देखिए, अगर आप बहुत ऊंचाई पर जाते हैं तो पूरा मंदिर परिसर एक आधुनिक बिजली कंपनी जैसा दिखता है। मेरा मतलब है कि लेआउट को देखें।
चार दिशा बिंदुओं से पूरी तरह से जुड़े चार बड़े टॉवर हैं। अंदर छोटे टॉवर भी हैं। ऐसे जल स्रोत हैं जो शीतलन प्रणाली के रूप में कार्य करते हैं। आप हमेशा पानी से भरे दो बड़े टैंक देख सकते हैं। परिसर के अंदर कई अलग-अलग इमारतें हैं। यहाँ तक कि आधुनिक सुविधाओं की तरह आपातकालीन निकास भी हैं। लेकिन शायद असली रहस्य वास्तविक शक्ति स्रोत तभी पाया जा सकता है जब हम भूमिगत लेकिन बंद कक्षों तक पहुंच सकते हों। मैं प्रवीण मोहन, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। कृपया इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मैं आपसे जल्द ही बात करूंगा। बाय।